मोधी जी ने बहुत बड़े वाइदे किये। भोला जी ने आकर छेतर में बहुत बड़े वाइदे किये। लेकिन किसी भी वाइदे पर अपने पर खरी नहीं उत्रिए। चा को बहुत बुस्ठ handicap का मुद्धा ओ। चाह वो बेरोजगारी का मुद्दा हो, चाह वो शिक्षा का मुद्दा हो, किसी भी मुद्दे पर, कोई भी ये बीजेपी गोवर्मेंट अपने किसी भी वादे पर खरी नहीं उत्री है। कभी जुंद्गी में देखा नहीं, इतुン सरम की बात है, कि हमारे सही रोपे, जो हमारे भाई मरें, हमें दर्द है, हम इतना रो ना आता है, यहार हमारे किसानों के बेटे हैं, हमारे यह traWar吧 यह सरमकी बात है, कि प्रद्दान मंत्री को उसी दिन राजण को देनां है। किसान की आगर रहा है किसान क्या नहीं कर रहा है उनका सबसे एक मोटेव होता है अब मिजीत मैं इस वक्त मौजूद हूँ बुलेंशेर के शेहरा गाओं में और आज क्योंकि हमारी बात यहां पर गटवंदन के पिरतियासी योगे स्वरमाजी से हुई थी और हमें उनसे इस तरह कि यहां पर अपनी जो सेवा है वो किस तरह की दी है और यहां को क्या लोगों की अपेक्षाय हैं क्या पुराने शांसद उनके अपेक्षाओं कर खरें उतर पाई हैं और जो हैं जो चूंब आएंगे या जिन्हें वह चुनने जा रहे हैं वह उनमीद रखते हैं हम बात करेंगे यहां पर कुछ लोग मौजूद हैं और इनसे जानेंगे मेरा सवाल आपने सुन लिया अब मैं बैस यही पूछना चाहूंगा आपसे कि जो अभी वर्तमान सांसद थे बीजेपी के सांसद थे बहुलो बहुला बहुला नाम था उनका तो उनसे क्या श्रौसि जी नहीं बहुत बड़े बड़े वाइदे किये लेकिन किसी भी वादे पर अपने उनका खौरी नहीं इत नहीं गया अभी तक जो हम रेपोर्टिंग करते आ रहे हैं हमको भी ये तमाम बाते सामने निकल कर आ रहे हैं कि बीजेपी ने तमाम वह वादे किये थे लेकिन कहीं भी कोई वादा उन्होंने पूरा नहीं किया लेकिन मैं ये जानना चाहूंगा जो आगे हम आप गोड़ दोएंगे तो उनसे क्या उम्मीद करते है जो आप ने सांसत अमिरे क्वेन चेटर की सबसेह बड़ी महन समस्सा है सिख्षा की उस सिख्षा के लिए हमारी जो बहन वेट यहां काफी दूर जाना पड़ता है हमारे नज्दीक में एक बीबी नगर में डिगरी कोलिज बना हुआ है जो हमारी पुरानी इस्टेट गोर्मेंट मानने मुलाहम सिंग यादव मुख्यमंतरी जी थे उनके टाइम में ये डिगरी कोलिज हमारा बना लेकिन इसमें अभी ये जो इसना तक है अब वो नहीं है अ अब इस तरह पर काम नहीं हुआ और अभी फिलाल में इसमें में साल चालूंगे अब ये तक है अब ये अपने रास्ता है रास्ते के चकरवान कोई भी काम नहीं है जी आप बताईए आपको क्या लगता है कि जो पिछले वार जो आपने चुना था उससे क्या उम्मीद एत मुद्दों का चुनाव होना चाहिए या फिर किसी केवल पर्टिकुलर नाम पर चुनाव होना चाहिए लेकिन जो महोल बनाया जारा है वो तो नाम का पूरे करेंगे पहले ही पूरे किये हैं आप बताइए आप जो सांसद हैं उनसे क्या उम्मीद हैं देखो सांसद की तो ऐसी बात है कि सांसद से तो हमें क्या उम्मीद है जब हमारे प्रदारमत्री देश के प्रदारमत्री जिने हमें हमें देश की रक्षा उस सारा जिम्मा ह मतलब क्या है चोकिदारी के देख रेक करना जब उनके अंडर एक फाइल चोरी हो जाती है तो ये कितने सर्म की बात है पुलवा मा हमला होता है हमारे भाई सहीद होते हैं उसके दर्द नाक सहते हुए उस पर राजनीती करना ऐसा प्रधान मंतरी मेंने कभी जिंदगी में दे दिन त्याग पत्र दे देने चाहिए था कि मैं यह करने में सक्चम नहीं हूँ अभी आप इनकी बात से सहमत है नहीं हम प्रधान मंतरी यह तो आप लेकिन यह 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 बात चुनाओ का है हम प्रधान मंतरी की बात नहीं कर पर पहली बात नहीं है कि मुद्दे सबी आपास होते हैं हर आदमी जब चुनाओ यह चुनाओ प्रक्रिया के दोरान निकलता है तो सबके पास जनूर मुद्द होते हैं उस सवाल का मैं आपको जवाब दूँ जब हम यहां बात कर रहे थे खुश लोगों से तो खुश लो सब्सक्राइल करें कि आप यहां पर मांग करते हैं कि चीजों पर अभी अभी जो भरोसा जताएंगे जिस सांसत को मतलाब जिता कर लाएंगे जिसको वोट देंगे उससे क्या मांग मतलब आप एक्षा करते हैं आप एक्षा करी जाती है हमारा जो ग्राम समाजों विक्सित होना चाहिए यहां पर पानी सिक्षा या स्वास्त बिजलिया पुर्दियन से चीज़ों के अच्छी व्यास्ता है उनीचे और थोड ज्यादे हमें हैं दिखाई दिया और जो खेती है उससे लगाएं घर लेकिन ऐसे में किसान कैसान कि मतलब का वजह रही प्रे Cambare बलों कि 하기 है पर एक प्रोफिशन है जहां तक मेरा मनना तो सब्वी अपने प्रोफिशन का इसाफ से राजनीती करते हैं उनका किसान क्या क्या नहीं कर रहा है उनका सबसाइब कि अगर आपको नहीं लगता कि अगर आप के जिले में रोजगार इस तर लगतार डाउन जा रहा है तो उस आवाज को बलंद किया जा सके क्योंकि युवाओ का बेरोजगार होना वो सही नहीं है इस बात को संसद में कोई उठा सके ऐसा आप चाहते हैं इस लिए तो शाथ हैं आपके इस थॉनाव में में कोई होने चाहिएं मतलब क्या मुप्ते हैं जो आपके यह हमारे यहां से कोई भी सांसत बन जाए हमारे इस छेतर को पूरे बीवी नगर भी लोको तो भूली जाता जो हमारे पिछले सांसत जीते बोला सिंग जी वो चुनाब के बाद चुनाम में बोटे मंगने आए यहां पर समस्त जितने भी गाओं वाले इखटे हैं और मोजुदा आदमिया सब ग्रामवासी सम्मानित व्यक्ति हैं किसी सभी पूछ सकते हैं चुनाब से चुनाम में बोट मांगना है उससे पहले दिखाई नहीं दिए तो यहां पर जो इस्थान यह सांसत थे उनके लिए नाराजगी जाहिर तोर देखी जा रही है और यहां पर मैं दिखाना चाहूंगा कि पीछे सभा चल रही है और महागटबंदन के जो प्रतियासी हैं वो यहां पर सभा को संबोदित कर रहे हैं और लोग और भी यहां पर काफी संक्या में बैठे हुए हैं कोसिस यह की जा रही है कि जो यह सिंग नेशन टाइम